हेलो गाईज, वेलकम बैक तो माई चैनल प्रेन आप तो जैसे कि आप सब ने देखा थम्नेल में एड़सेंस आइडेंटिटिटी वेरिफिकेशन जी हाँ आज का ये वीडियो टॉपिक है एड़सेंस आइडेंटिटी वेरिफिकेशन ये प्रोसेस मैं आभी आप सब को करेंटिटी का जाता है जो की आपका गुगल एंडेंस में जिसे आप टेक्स इंफो अपडेट करते हैं उसके बात का ये प्रोसेस है अगर आपने वह वीडियो मिस कर दिया है कि कैसे हम गुगल एडेंस में अपना tax information अपडेट करेंगे और आपको अगर नहीं पता है आप आप ने वह video मिस्ट कर दिया है तो मैं मैं उस चैनल उस video इसमारे वाहन से भी देख सकते हैं या फिर आप playlist description में playlist का section है वहाँ जाके आप वीडियो पॉच कर सकते हैं और आप उस process को complete कर सकते हैं तो मैं आज इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप लोग जो आपका text identity verification जो होता है Google AdSense में वो आप करेंगे जो कि आपका text information fill करने के just बाद का process है और इसके बाद का जो process है वो pin verification होता है जैसी अगर आप अपना identity upload करेंगे verification हो जाएगा आपका verify हो जाएगा तो आपको email भी आएगा Google AdSense के तरफ से ये भी बोला जाएगा कि आपको दो हफते से चार हफते के बीच में जो आपको Google AdSense के तरफ से जो pin मिलता है जो कि आप verify करेंगे अपना Google AdSense वो भी आपको मिलेगा और उसका भी मैं वीडियो बनाऊंगा वीडियो बनाकर आप सब के लिए upload करूंगा और आप सब यहां से देख के अपने लिए क कुछ सीख सकते हैं तो अगर आपका चैनल मॉनिटाइज हो गया है और आपको यह नहीं पता कि आपको मॉनिटाइज होने के बाद आप उसको apply कैसे करेंगे क्या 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 प्रोसीजर होता है इसके लिए मैंने पूरा एक complete वीडियो बना रखा है step by step कैसे आप अपना Google AdSense एड करेंगे कैसे आप अपना verification करेंगे कैसे apply करेंगे monetization के लिए इसका भी वीडियो बना रखाए उसके बाद आप वीडियो अपने वीडियो में कैसे ads लगा सकते हैं क्या क्या setting करनी होती है आपको जब Google YouTube के तरफ से जो आपको email receive होता है कि आपको YouTube partner program में accept कर लिया गया ह उसके बाद का क्या process ads कैसे लगाएंगे उसका भी मैंने वीडियो बना रखा है उसका भी link में description में डाल दूंगा आप वहां से देख सकते हैं अब अपना channel setting कैसे कर सकते हैं सारा कुछ का मैंने वीडियो बना रखा है step by step में बना के आप लिए upload कर रहा हूं तो please अगर आप सबने miss कर दिया है तो आप जाके playlist के section में वहां से आप वीडियो को access करके देख सकते हैं और अपने लिए use कर सकते हैं और एक request है अगर आप channel पर new है तो please channel को subscribe कर लिजे अब bell notification on करिएगा ताकि आपको आने वाले latest video का notification मिलता रहे और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए यह बिल्कुल फ्री है आपको कोई पैसा देनेगा जरूरत नहीं होता है सब्सक्राइब बटन भी आपको प्रेंस कर दिजे यह भी बिल्कुल फ्री और notification तो kindly on कर लिजेगा ताकि आप सबको नेट आने वाले new videos का update आप सबको मिलत रहे है और आगे में और भी कुछ वीडियो लेके आऊंगा जैसे यूटूब का SEO जो की beginners है बिल्कुल जिनको कुछ पता नहीं है यूटूब SEO के बारे में तो मैं उसके बारे में भी आपको बताऊंगा कुछ useful tools है जैसे की TubeBuddy है, Weed IQ है इन सब का help लेके मैं यूज करता ह हूँ और भी कुछ website से जिनके बारे में मैं आप सब को बताऊंगा कि कैसे आप keyword research करेंगे कैसे आपको low competition keyword find करना है टोटेल मैं आप सब को यहां पर बताऊंगा SEO पुरा सिखाऊंगा और इसके बारे में मैं आप सब को यह बता दू कि बहुत जल्द मैं SEO का course भी launch करने वाला हूँ तो प्लीज चैनल को subscribe किजिए, bell notification on किजिए ताकि आने वाले वीडियो का notification आपको मिले और आप वीडियो को access कर से तो आज का यह जो वीडियो है identity verification Google AdSense में हम कैसे करेंगे यह main topic है तो हम चलते हैं अपने PC के screen पे और मैं वहाँ पे आप सब को दिखाता हूँ कि कैसे यह process complete किया जाता है चलते हैं PC के screen तो हम आचुके अपने PC के screen पे जैसे कि आप सब यहाँ पे देख सकते हैं कि मुझे Google AdSense के तरफ से email आया है और यह कहते हैं कि मुझे अपना identity जो है verification करना होगा payment करने के लिए और यहाँ पर कुछ instruction लिखे गए हैं जो कि आप पढ़ सकते हैं आपको भी यह जब email आएगा तो यहाँ पर instruction लिखा लाएगा और यह जो प्रोसेस यह जस्ट आफटर जो आपका tax information अपडेट करते हैं आप Google AdSense में उसके बाद का process है अगर आपने वह वीडि documents upload के लिए कैसे करना है तो फर्स्ट वाला है कि आपको जो क्या document आपका photo लेना है जो document का photo लेना है बिल्कुल सही तरीका से लेना है तो बलर ना हो image आपका सही से हो उसमें आपका legal name जो हो वह अच्छे से सो हो और image जो है full so document का image full आए ठीक है और सबसे main important है जो document आपको list मे दिखाया जाएगा उनमें से ही एक आपको पिक करके और उनका ही document आपको upload करना है तो यहां से यह सारे पढ़ने के बाद यहां पर मैं आपको verify नाव पे click करके दिखाता हूं आगे का process क्या करना है जैसे verify नाव पे click किया यहां पे pop-up open होके आएगा देखिए your verify your identity यह कह र document का photo है वह और जो आपका legal name है जो document में जैसा ने में वही नेम आपको यहां पर enter करना पड़ेगा तो देखिए यहां पर बीगीन verification में हम click करते हैं तो यह आपको पूछ रहा है legal name legal name का यह मतलब है कि जो आपका document में जो name है बिल्कुल वही name same as it is आपको यहां पर डालना है ठीक है और यहां पर देखिए accepted to proof of identity document यहां पर देखिए list दिया गया है document के इसाफ आपके country के हिसाफ से यहां पर list दिया जाएगा तो वहां से आपको एक document पिक करके यहां पर आपको upload करना है तो मैंने हम जैसे मैं इंडिया में रहता हूं तो मैं अपना pen card मैंने यहां पर upload किया मैंने यहां पर upload में क्लिक किया और अलड़ी मैंने pen card का photo अपने PC में रख ता तो वहां से जस्ट मैंने upload कर दिया देखिए यहां पर अभी यह pen card JPG format में upload हो गया यहां से अभी हम next में click करेंगे जैसे next में click करेंगी next step आ गया अब यहां पर यह आपको कह रहा है कि आ आपको अपना address आपका जो complete address है आपको यहां पर फिल करना होगा address क्यों इतना important है यह process के बाद आपको Google Adsense के तरफ से six digit कप पिन आएगा जो कि आपको verify करने के बाद आप payment receive करने के लिए eligible हो जाएंगे YouTube के तरफ से तो make sure कि आप अपना जो address है या proper address आप यहां पर फिल करेंगे क्योंकि यही address में आपका जो pin है वो pin आपको मिलेगा तो यहां पर मैं अपना जो address है वह फिल कर रहा हूं आपको जैसे यहां पर हाउस नंबर स्ट्रीट नंबर और प्रोपर एड्रेस जो भी है नियरबाइ लैंड मार्क जो भी है आपका सारा information यहां पर आपको फिल करना होगा बिल्कुल करेक्ट जैसे address city pin code state सारा कुछ आपको यहां पर फिल करना है बिल्कुल करेक्ट मेक शुर आप नियरबाइ लैंड मार्क भी दे ताकि आपके पास वो कोरियर जो है आपके पास पहुंचे six digit pin और आप वेरिवाय कर सकते हैं यहां पर मैंने फिल कर लिया और सब्मीट कर रहे हैं यह कह रहा है कि वेरिफिकेशन सक्सेस्पूल अब फभ्रहिस्थ के तरब से मुझे इमिल भेजा गिया है यह बोल रहे हैं अब यांपे में गॉट उपें करके आपको दिखाता हूं कि मुझे email आया है याने तो यहां से मैंने जैसे email open किया तो और यहां से मैं back कर लूँगा back करके मैं आपको दिखाता हूँ यह देखिए Google payments के तरफ से एक new email आ रखा है यह कहा रहा है कि identity verification successful इसका मत्तब यह है कि जो मैंने documents मैंने pan card का document जो upload किया था वह successfully update हो चुका है और यह वेरा verify हो गया है अब मुझे यहां से pin भेजेंगे जो कि two weeks four weeks के बीच में मुझे receive हो जाएगा मेरे दिये गए address में ठीक तो यह था आज का वीडियो ज़स इस process को यूज करके आप अपना adsense identity verification करवा सकते हैं Google adsense में और नेक्स वीडियो होगा pin verification उसका भी मैं वीडियो बनाके upload करूँगा और वो भी आप देखके अपने लिए pin verify कर सकते हैं और मैं यह बता दूँ कि यह process आप अपने लिए यूज करके अपना जो adsense का identity verification है जो government identity verification होता है उसको आप complete कर सकते हैं तो वीडियो अगर पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए अगर आप चैनल पे न्यू आया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल नोटिफिकेशन ओन कीजिए तकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का notification आप सबको मिलता है तब तक के लिए हम अगले न्यू वीडियो में मिलते हैं अपना ध्यान रखिएगा बाबाए